नमस्ते दोस्तों, आशा है आप लोग सकुशल और मंगल होंगे। मैं बात करूंगा कुछ अपने आराध्य देव महादेव के बारे में। जी हाँ, शिव अनिकेत हैं, कभी पैदा नहीं हुए, लेकिन मान्यता है कि शिवरात्रि के दिन Kailash के तुहिनाच्छादित शिखर पर हिमखंडित शिवलिंग के साथ स्वयंभू पैदा हुए। Kailash का एक एक ही सतत नाद है, शिवोहम, जो शिव के साथ उमा को भी समेटता है। अब भले हम शिव को घर, मंदिर कहीं रख लें और शिव रिझ के आ जाएं, पर यह उनका स्थान है नहीं। उनका स्थान है श्मशान। जी हाँ, शिव का ही यह दर्शन है जिसके तहत जीवन की अंतिम मंजिल पर आने वाला सब कुछ महान है, जैसे महापथ, महालय, महौषध, महावैद्य, महायात्रा, महामंत्र, महाब्राह्मण, महौषध, महादान और महापाश। और इन सबके नायक हमारे महादेव, जो तारकमंत्र यानी महामंत्र के साथ आत्मा की शुद्धि करते हैं, इसलिए शिव श्रेष्ठतम पंडित भी हैं। राहुल सांकृत्यायन के साथ सनातन की आजन्म ठिठोली रही, इस शब्द को लेकर, शिव तत्व को लेकर ही कालिदास ने हर व्यक्ति को परम तीर्थ कहा है। भगवान श्री कृष्ण श्रीमद् भगवत गीता में अर्जुन से कहते हैं, इदम शरीरम कौन्तेयः। और योग भी शिव तत्व के चलते शरीर के विषय में यही मत रखते हैं। हमारे यहाँ कहा जाता है कि बिना मरे कौन स्वर्ग जाता है, पर शिवधाम हम सशरीर जा सकते हैं। बात स्पष्ट है, शिवत्व सशरीर जीवन में ही पाने लायक तत्व ज्ञान है। दिगंबर औषध भोलेनाथ का सतत रूप हम सब देखते हैं। सच यह है कि सबको सब कुछ देने वाले उस साधनहीन गरीब को कौन नहीं जानता। सबका राज्य है, पर राज बांटने वाले शिव राजा नहीं हैं, न ही कोई अनुचर, न ही कोई दास, न कोई सेना, बस कोई हैं तो भक्त और सहचर। शिव इतने सरल हैं कि इनके कोई इनके लिए पतित है ही नहीं, सबके हैं वो, और सबका है श्मशान। शिव ज्ञान और शिवधाम। स्वर्ग किस साधन से लोग पहुंचते हैं यह तो ज्ञात नहीं, पर शिवधाम की यात्रा साधनहीन है। एक और बात है, हमारे शरीर में शक्तिशाली वर्ग कुछ करता है तो उसे न्याय माना जाता है, और एक निर्बल उसी को करे तो वही अपराध कहलाता है। शिव यही जो है भिन्न है हम सबसे। उनका आत्मत्व और परमत्व एक है, ना कोई स्वार्थ ना कोई परमार्थ, सबके लिए सब कुछ। और भगीरथ जैसों के लिए परमार्थ को गंगा रूप में सर पर धारण करने वाले हमारे महादेव। जब हम जैसे तुच्छ शिव गंग शिव भक्त गंगा, गोमती, नर्मदा, सिंधु, अलकनंदा, ब्रह्मपुत्र के तटों पर अपने महादेव का स्मरण करते हैं, तो वहीं शिव जात पात सबसे अलग हटकर हिंदू के एकात्म भाव को, जी हाँ, अपने परमात्म भाव में लीन कर लेते हैं और हम शिव तत्व के अधिकारी बन जाते हैं। ऐसे हैं हमारे प्रभु, हमारे महादेव। जय Mahakaal.